जैहीन आफिरवन आज हमें सीडियों आपको बताएंगे कि जनमतिती आप अपना कैसे निकाल सकते हैं बलके ही अपना ही नहीं किसी और भी व्यक्ति का आसान तरीका से निकाल सकते हैं बिल्कुल ही आप 2 मिनिट में सीख जाएंगे 2 मिनिट में मेरा बोलने का मतलब है कि 2 मिनिट में आप अच्छे डंक से सुनेंगे और समझेंगे तब आपको date of birth निकालने के लिए समझ में आएगा बलकि 2 मिनिट से आपको कमी time लगेगा जो वीडियो जो होगी वो आपका 10 या 10 मिनिट से plus भी हो सकता है या उससे कम एक अवरेज देखें तो वीडियो जो आपकी होगी वो 10 मिनिट के करीबान होगी लेकिन जो main topic और main concept समझने के लिए आपको 2 से 3 मिनिट लग जाएंगे तो चलिए समझते हैं कि इस वीडियो में आप अपना जनमतिती कैसे निकाल सकते हैं मेरा बोलने का मतलब है कि कोई भी व्यक्ति का जनमतिती होता है जैसे सपोई डेट एक माल लेते हैं यहाँ पे दो date of birth और लडी पहले किसी व्यक्ति का लिक लिए या किसी व्यक्ति का नहीं ऐसी example के लिए मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ माल ले जैसे किसी व्यक्ति का जनमतिती है 1996-1997 ठीक है तो 1996-1997 वाला व्यक्ति का आज कितना दीन होगा कितना महीना होगा और कितना साल होगा इसी को बोलते हैं जनमतिती नहीं कालना मतलब मोटा मोटी अगर हम लोग देखते हैं समाजते हैं कोई व्यक्ति का जानम है माल ले जाए 1998 ठीक है दीन के साथ पांच ना 1999 का व्यक्ति जानमा है तो आज के डेट के अनुसर उसका कितना महीना होगा कितना दीन होगा और कितना साल होगा लेकिन आप मुझ जवानी डाइडेक्ट बता पते हैं कि हाँ भाई 1998 उला रेक्ति जो जानमा है जो इस वर्स चल रहा है उसका 22 साल करीबन हो जाएगा ठीक है तो 22 साल तो जरूर होग तो सबसे पहले यहाँ पे हम लिख लेते हैं 1996-1997 यह और लेड़ी पहले में दो डेट बत लिख लिख लिया है 1996-1997 और एक आपका है 73-1998 तो चलिए ठीक है यह दोनों व्यक्ति का एकक करके देखते हैं कि आज के डेट यानि 17 माई 2021 के दिन 1996-1997 वला व्यक्ति जो जानमा है उसका अच कितना दिन होगा कितना महीना होगा और कितना साल होगा वैसी इसका भी डेट और बर्त निकालेंगे लेकिन यह दोनों ज से लिए मैं जान बुच कर लिखा हूँ ताकि यह इस टाइप के कोसन से आप गुजाएंगे तो आप किसी भी और कहीं पर भी आसानी से सोलूशन कर सकते हैं देखिए सबसे पहले आज डेट बर्त निकालने के लिए आज का डेट यहां पर लिखना पड़ेगा तो ठीक है आज कितना डरीक है आज आपका हो गया 17-5-2020 ठीक है 17-5-2020 तो यह मैं एक्जामपल के लिए पहले मैं दो लिख लिया हूँ तो सबसे पहले इसका मैं लिखता हूँ लेकिन उससे पहले मैं आपको बदा दू कि यहां पे 17 क्या है यह दीन होता है ठीक है और यह क्या होता है जो 5 है यह आपका महीना है यानि जनवरी, फरवरी, मार्च, अपील, मैं यह पांचवा महीना है और 2020 जो है वो आपका year यानि साल है ठीक है यह आप समझे तो वैसे हैं आपका date और बर्त में भी जनम, तीथी में भी वही मेटर लिखा हो रहाता है कि यहां पे आपका होता ह दीन और यहां पे आपका महीना होता है और यह आपका year यानि साल होता है ठीक है तो आपको महीना के सामने महीना लिखना पड़ेगा और आपको दीन के सामने दीन और year के सामने यानि साल के सामने लिखना पड़ेगा सामने कहने का मतब है कि इसके नीचे लिखना पड़ेग ठीक है भाई यहां 17, 5, 2,20 मैं लिख दिया अब किसका जनमती थी लिखा निकालना है तो यह वेक दिका तो यहां पे हम लोग लिखेंगे 17 की नीचे यहां पे लिखना होगा 19 और यहां पे 5 की नीचे हमें क्या लिखना पड़ेगा इस जगा पे 6 लिखना पड़ेगा और इस जगा पे हमें 1997 लिखना पड़ेगा ठीक है तो आप देखिए date of birth निकालने में जो आप को सबसे पहले परकिरिया करना पड़ता है यह आप first परकिरिया समनी आप है कि सबसे पहले date लिखना पड़ेगा और उसके नीचे जो व्यक्ति का जनमती थी निकालना उसका सामने date of birth लेकिना पड़ेगा ठीक है तो अब उसके बाद क्या करना है अब आपको घटाना है तो घटाने का तरीका यह है आपको इधर से नहीं घटाना है क्योंकि आप और लेड़ी घटाओ जो सिखे हैं बचपन से यह इधर से सि प्रोबबल्म हो रही है यहां भी pi squeezed 6 गटे का नहीं यह भी आपकी प्रोबील्म हो रही है जंदिस का पर व्यक्ति निक लेगा ये मई नहीं हो रहा है तो इससे पहले सबसे पहले हम इस व्यक्ति का लिखें कि यहां पर डेट अप बर्त निकालेंगे, यह simple है, यह directly घड़ जागा, ठीक है, तो सबसे पहले हम इसका नहीं लिखते हैं, इसको हम लोग clean कर देते हैं, और उसके बाद सबसे पहले हम लोग को इस व्यक्ति का जनमतिती निकालना पड़ेगा, क्योंकि यह simple है, तो सबसे पहले simple सीखते हैं, उसके नीचे 7 लिखना पड़ेगा, और यहाँ पे 5 के नीचे हमें 3 लिखना पड़ेगा, और यहाँ पे 2021 के नीचे 1998 लिखना पड़ेगा, ठीक है, तो भाईया, 1999 मैं लिख दिया, यानि दिन के नीचे दिन लिख दिया, महीना के नीचे महीना, और साल के नीचे साल लिख दिया, अब आपको किदर से घटाना इधर से नहीं आपको घटाना है या अलड़ी पहले मैं आपको पता दिया इधर से आपको घटाना है तो अब देखिए 17 में से 7 घटेगा तो आपका कितना हो गिया 10 हो गिया और यहां 5 में से 3 घटेगा तो आपका यहां 2 हो जाएगा यानि 17 दीन में से 7 दीन घटेगा तो 10 दीन यह आपका हो गया 10 दीन और यहां पे 5 महीना में से 3 महीना घटा तो यह आपका 2 महीना हो गया ठीक है क्योंकि यह महीना होता है यह दीन होता है अभी यह साल होता है तो यहां से हम लोग घटाएंगे कि 1 में से 8 नहीं घटेगा तो तो आपका 3 हो जाएगा, अब ठीक है, यहां भी आपका 1 हो गया, तो 11 में से, अगर हम 9 घटाएंगे, तो यहां आपका 2 हो जाएगा, और यहां भी आपका 9 हो जाएगा, क्योंकि यहां हम हासिल लेंगे, तो यह 10 हो गया, और 10 यहां एक दिया, तो 11 में से 9 घटाएगा, तो 2 तो ठीक है यहाँ पे आपका कितना हुग गए यह आपका 10 दीन हुआ, यह आपका 10 दीन और यह आपका हुआ दो महीना बखक का और यह आपका हुआ गए तीज साल अब आप असानी से समझ गये और कैसे आप निकाल सकते हैं लेकिन ठीक है ये आपका simple था बस आपको घटा देना था ठीक है तो अब इसका देखते हैं कि 1906-1990 कितना दिन होगा कितना महीना और कितना साल होगा ठीक है तो इसके नीचे हम लोग इसे clean करना होगा और उसके बाद आपको जस्ट वही मेटर लिखना पड़ेगा तो सबसे पहले आपका आज डेट लिखना पड़ेगा तो आज आपका डेट हो गया 17-5-2021 ठीक है और उसके बाद जैसे है वैसे आपको सेम लिखना पड़ेगा लेगा चलिए ठीक है अब उसके बाद कि 7 हम से कैसे 16 घट्रा को कोई ठीक है क्योंकि हम हासी ले सकते हैं अगला व्यक्थी से यहहां पड़ जोड घटल में सीख चूके हैं भीक है तो यहां पर यह PARMक्रमक्रमक्क को शीक चुके हैं अब यहां स सतरा दीनवाला को एक महिना लेना है थैने एक नि讲 मैं Chain अगर हम एक महीना निकाल दे तो एक महीना मतलब कितना दी आपका 30 दिन हो गया तो यहाँ पर आपका 4 महीना हो गया यानि यहाँ पर आप जो लिखे इधर जो आप हासिल लिए वो एक महीना लिए है यहाँ पर चार महीना हो गया, अब आपका यहाँ पर कितना हो गया, एक महीना हो गया, तो ठीक है भईया, एक महीना मतलब कितना दिन, तीस दिन, तो एक महीना मैंने तीस दिन, और यहाँ पर सतरा दिन है, तो यहाँ पर सतरा दिन है, और सतरा और यहाँ पर तीस, अगर हम आ 22 दिन हो गया अब उसके बाद यहां देखे चार है यहां पे चार महीना यह नहीं के पांच महीन है क्योंकि यहां पे पांच था लेकिन इधर नहीं घट रहा था इसलिए तो यहां पे दे दिया एक महीना तो यहां पे चार महीना हो गया ठीक है तो यहां पे चार महीना हमसे च्छे मेने ने करेगा तो इसका भी उपाह है। इसका ये उपाह है कि हम साल में से हासिल देने के यानि इधर चो 2021 है और 2021 इधर एक साल देदेगा तो यहाँ पे 2020 हो जाएगा इसलिए देगा क्योंकि इधर घट नहीं रहा है तो ठीक है, यहाँ पे 2021 है तो यहाँ पे 2020 हो जागा क्योंकि इधर एक हासिल दे दिया एक साल हासिल दे दिया तो एक साल हासिल कहने का मतलब है बारा महीना ठीक है बारा महीना बारा महीना इसलिए बोल रहा है क्योंकि महीना हासिल ले रहा है अगर दीन लेता तो वहाँ पे convert करते हैं कि 365 दीन समाझ में आ रहा है क्योंकि यहाँ पे हम लोग जो ले रहे हैं वो महीना का हासी ले रहे हैं इना की दीन का हासी ले रहे हैं महीना वरा में हम लोग हासी ले रहे हैं किस से तो साल से तो एक साल में से, हम लोग एक साल ले रहे हैं, तो एक साल में कितना होता है महीना, बारा महीना होता है, और और लेडी पहले यहां पे कितना महीना है, चार महीना, तो बारा उचार कितना महीना होगा, तो बारा उचार कितना महीना होगा, सोला महीना होगा, मतलब यहां पे च जो इधर से हासिल ले लिए तो 11 हो गया, 11 मेंसे 9 घटेगा तो आपका 2 हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे भी आपका 9 हो जाएगा, यहाँ पर घटाएंगे, यहाँ पर एक हासिल लेंगे, तो आपका 10 हो जाएगा, 10 इधर दिया, तो आपका 9 हो गया, तभी तो आगी की प संतन्वे वलाई वेक्ति का आज जो दीन महीना साल हो रहा है वो उसका हो गिया तेज साल दस महीना और अटथाइस ती मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और नेच्ट दे हम लोग मिलते हैं क्लास दसवी की घनीत के साथ जैहीं जैपार